कोरोना वाइरस की चार-चार वैक्सीन का अंत्रीम एफिसियंसी डेटा सामने आ चुका है ओक्सपूर्ट एस्ट्रोजेनिका की वैक्सीन जहां ओवरॉल 70.4 प्रतिशत असरदार रही वही बाकी तीनों का सकसेस रेट 94 प्रतिशत से ज्यादा है ओक्सपूर्ट का ठीका भी खास डोस पैटन पर 90 प्रतिशत तक असर करता है रूसी वैक्सीन को छोड़कर बाकी सब वैक्सीन अब रेगुलेटर्स के पास इमर्जंसी अप्रूवल के लिए जाएगी वैक्सीन के अगले साल की शुरुवात में उपलब्द होने की संभावना प्रबल हो गई है भारत सरकार ने टीका करन कार्यकरम की रूप रेखा लगबग बना ली है प्रात्मिक्ता के आदार पर टीका कीने और कैसे दिया जाए इसका पूरा खाका खीचा जा रहा है SMS के जरिये टीका करन की तारिक, समय और जगा बता दी जाएगी मैसेज में टीका देने वाली संस्था, हेल्थ वर्कर का नाम भी होगा पहली डोस दिये जाने के बाद, दूसरी डोस के लिए SMS भेजा जाएगा जब टीका करन पूरा हो जाएगा तो डिजिटल की और आदारित एक सर्टिफिकेट भी जनरेट होगा तो वैक्सिन लगने का सबुत होगा एक डिजिटल प्लैटफॉर्म बनाया जा रहा है जिसके जरिये कोई टीको के स्टॉक और डिस्ट को ट्रैक किया जाएगा सरकार क्रम बन तरीके से टीका करन में आगे बढ़ेगी डर को दूर करने का भी इंतिजाम होगा साइड इफेक्स की मॉनिटरिंग होगी कोरोना वैक्सिन लग जाने के बाद सरकार लोगों के मॉनिटरिंग करेगी ऐसा इसलिए ताकि वैक्सिन की सुरुक्षा को लेकर लोगों में बरोसा बढ़ सके टीका करण को लेकर अलग-अलग तबकों में तरह-तरह की भ्रांतिया रहती है इसलिए सरकार पहले से ही राज्य और केंद्रसा सिथ प्रदेशों को इस दिशा में जागरुता अभ्यान चलाने के लिए कह चुके है इसके अलावा वैक्सिन के किसी प्रतिकूल प्रपाऊ से निपटने के लिए भी तैयार रहने को कहा गया है राज्यो से एडना लाइन इंजेक्शन का परियाब स्टॉक मेंटेन रखने को कहा गया है ताकि किसी एलर्जिक रियक्शन की सिती में लोगों को वहल लगाया जा सके इस खबर के बारे में अपने विचान नीचे कमेंट बॉक्स में लिकर बताए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले साथ ही कोरोना वाइरस वैक्शन से जुड़ी हर खबर सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर ले